नमस्कार, जय हिंद। लर्निंग मंत्रा के ऑनलाइन पाठशाला में आपका स्वागत है। मैं हूँ विवेक मिश्र। दोस्तों, आरआरबी एनटीपीसी परीक्षा के तारीखों की घोषणा हुई है, जिसमें पहले फेज में आपकी परीक्षाएँ 28 दिसंबर से स्टार्ट होंगी और आपकी परीक्षाओं में जितने भी महत्वपूर्ण टॉपिक या सेगमेंट दिए गए हैं, मैं आशा करता हूँ कि उन सभी सेगमेंट्स को आप अच्छे से तैयार कर लिए होंगे। लेकिन अब आपके पास समय कम है, क्रूशियल टाइम है, इसलिए आपको अब सारी चीज़ों को याद करना है, रिवाइज करना है, ताकि आपने अभी तक जिन चीज़ों को पढ़ा है उसको आप उसमें से अगर क्वेश्चंस पूछे जाएँ तो वो गलत ना होने पाएँ। कहने का मतलब है कि अब आप कोई भी नई चीज़ पढ़ने की कोशिश मत करिएगा, जितना आपने पढ़ा है उसी को बार-बार रिवाइज करिए। यहाँ पर आज हम आपको अपने इस क्लास लेक्चर में करंट अफेयर से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं को बताएँगे और ये ऐसे पॉइंट, ऐसे फैक्ट हैं जो कि आपकी परीक्षाओं में निश्चित रूप से प्रश्न के रूप में आपसे मुलाकात करते हैं। तो यहाँ पर हम कुछ फैक्ट की बात करेंगे, जैसे फसल उत्पादन में भारत और विश्व के संदर्भ में कौन पहले स्थान पे है, दूसरे स्थान पे है। इसके बाद हम लोग मिनरल्स में बात करेंगे, खनिज संसाधन में भारत और विश्व के रेफरेंस में कौन ज़्यादा उत्पादन कहाँ पर होता है, कहाँ पर संचित भंडार ज़्यादा होता है। फिर इसके बाद हम लोग भारत की जनगणना 2011 के प्रमुख आंकड़ों की चर्चा करेंगे और उसके बाद लास्ट में हम कुछ इंडेक्स की बात करेंगे जो कि आपके परीक्षाओं के लिहाज से बेहद बेहद महत्वपूर्ण साबित होंगे। तो यहाँ पर हम लोग सबसे पहले फसल की बात करते हैं, फसल उत्पादन की बात करते हैं। किसी भी फसल उत्पादन में आप कौन सा देश या फिर कौन सा राज्य पहले नंबर पे होगा, इसको थोड़ा सा अगर आप कॉन्सेप्ट बनाने की कोशिश करेंगे तो आपको बहुत ज़रूरी होता है कि किसी भी क्षेत्र में किस प्रकार की क्लाइमेटिक कंडीशन होती है और इसके अलावा किस प्रकार की फसल के लिए किस प्रकार की क्लाइमेटिक कंडीशन आइडियल मानी जाती है। अगर ये बात आप समझते हैं बखूबी तो आपको इसमें रटने की आवश्यकता बहुत कम पड़ेगी, आप चीज़ों को समझ के जरिए भी सही कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम लोग पहला पॉइंट अपना लेते हैं फसल उत्पादन वर्ल्ड के रेफरेंस में, जिसमें आपको चावल और गेहूं है। चावल और गेहूं में एक चीज आप देखते हैं कि पहले नंबर पर चीन है, दूसरे पर भारत है। ये आंकड़ा दोनों के लिए, गेहूं और चावल दोनों के लिए चीन और भारत होगा। चावल की बात करेंगे तो चीन भारत के बाद इंडोनेशिया आएगा और गेहूं की बात करेंगे तो चीन भारत के पास रशिया आएगा। इसके बाद मक्का का ज़्यादा उत्पादन कहाँ पर होता है? अमेरिका में होता है, फिर उसके बाद चीन और ब्राज़ील में होता है।
जौ की बात करते हैं अगर, तो जौ का सबसे ज़्यादा उत्पादन जो है वो रशिया में होता है, उसके बाद फ्रांस में होता है, फिर उसके बाद जर्मनी में होता है। जौ की बात करेंगे तो रूस, फ्रांस और जर्मनी में। ज्वार की बात करेंगे तो अमेरिका में सबसे ज़्यादा, उसके बाद नाइजीरिया में और उसके बाद सूडान में। तो इसमें आपको समझना क्या है कि चीन और चीन और भारत में गेहूं और चावल का उत्पादन ज़्यादा होता है, मक्का का ज़्यादा उत्पादन अमेरिका में होता है, जौ का ज़्यादा उत्पादन रूस में होता है, फिर फ्रांस में होता है और ज्वार का ज़्यादा उत्पादन अमेरिका में होता है। यानी कि अमेरिका फसल उत्पादन में दो बार पहले स्थान पे आया है, कहाँ कहाँ पर? मक्का और ज्वार में। तो मक्का और ज्वार का ज़्यादा उत्पादन कहाँ मिलेगा? अमेरिका में। दलहन का ज़्यादा उत्पादन कहाँ मिलता है? तो दलहन का ज़्यादा उत्पादन होता है भारत में, उसके बाद पोलैंड और तीसरे नंबर पर आता है यूके। फिर इसके बाद सोयाबीन की बात करते हैं तो सोयाबीन का ज़्यादा उत्पादन कहाँ पर होता है? अमेरिका में, उसके बाद ब्राज़ील और फिर उसके बाद अर्जेंटीना में। फिर इसके बाद गन्ना की बात करें तो गन्ना का ज़्यादा उत्पादन कहाँ होता है? ब्राज़ील में होता है, उसके बाद भारत में, उसके बाद चीन में। भारत एक जगह पर पहली बार आया है, वो कहाँ पर रहा था? दलहन उत्पादन में। गन्ने का ज़्यादा उत्पादन ब्राज़ील में, फिर चीन में, सॉरी ब्राज़ील में, फिर भारत में, उसके बाद चीन में। कपास का ज़्यादा उत्पादन कहाँ होता है? तो चीन में होता है, उसके बाद भारत में होता है, फिर उसके बाद अमेरिका में होता है। इसके बाद अगर हम लोग जूट की बात करते हैं तो जूट का ज़्यादा उत्पादन सबसे पहले नंबर पर कौन आएगा? तो भारत आएगा, उसके बाद बांग्लादेश और फिर उसके बाद चाइना आएगा। अब इन सभी फसलों के जब आप आंकड़ों को पढ़ रहे हैं तो आपको एक आइडिया ज़रूर लग रहा होगा कंसेप्ट के तौर पर कि जहां पर भी जिन भी फसल का उत्पादन ज़्यादा होता है उस क्षेत्र विशेष में वहां का जो क्लाइमेटिक कंडीशन किसी भी क्रॉप के लिए आवश्यक होती है वो क्लाइमेटिक कंडीशन वहां पर अवेलेबल है, इसलिए वहां पर ज़्यादा फसलों का उत्पादन होता है। जैसे हम लोग अगर जूट की बात करते हैं तो भारत और बांग्लादेश के क्षेत्रों में ज़्यादा करके जूट के लिए क्लाइमेटिक कंडीशन उपलब्ध होती है। फिर इसके बाद हम लोग केला की बात करें तो केले के लिए पहला स्थान भारत का है, फिर उसके बाद चीन और इंडोनेशिया का है। इसके बाद नारियल की बात करें तो नारियल का ज़्यादा उत्पादन इंडोनेशिया में होता है, फिर उसके बाद फिलीपींस में होगा और फिर भारत में होगा। तो यहाँ पर एक फैक्ट आप और समझ सकते हैं कि इंडोनेशिया द्वीप समूह जो होता है वो विश्व का सबसे ज़्यादा लंबा द्वीप समूह होता है और अगर क्षेत्रफल की बात करें, ज़्यादा द्वीप समूहों की संख्या बात करते हैं तो वो होता है इंडोनेशिया। और क्षेत्रफल में अगर क्षेत्रफल में अगर किसी भी द्वीप का सबसे बड़ा एरिया देखा जाता है तो आंसर आप उसमें ग्रीनलैंड लगाते हैं। तो सबसे बड़ा द्वीप समूह कौन सा होगा? इंडोनेशिया। सबसे बड़ा द्वीप कौन सा होगा? तो वो होता है ग्रीनलैंड। तो नारियल के उत्पादन में इंडोनेशिया, दूसरे नंबर पर है फिलीपींस और तीसरे पर है भारत। चाय के उत्पादन में चीन, भारत और केन्या का नाम आता है। चाय के उत्पादन में चीन, भारत और केन्या का आता है। कॉफी के उत्पादन में ब्राजील होता है, उसके बाद वियतनाम होता है, फिर इंडोनेशिया आता है। यहाँ पर एक चीज आपको और समझना है कि ब्राजील में साओ पोलो नाम का एक बंदरगाह है, वो उसके लिए कॉफ़ी के एक्सपोर्ट और इंपोर्ट के लिए ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। एक चीज़ यहाँ पर और समझना है कि ब्राज़ील में जो कॉफ़ी के बागान होते हैं उनको हम लोग फजेंडा के नाम से जानते हैं। तो यहाँ पर कॉफ़ी का ज़्यादा उत्पादन कहाँ होता है? पहले नंबर पर ब्राज़ील है, दूसरे पर वियतनाम और उसके बाद इंडोनेशिया है। चुकंदर का ज़्यादा उत्पादन कहाँ होता है? तो रूस, फ्रांस और उसके बाद अमेरिका में होता है। तंबाकू का ज़्यादा उत्पादन कहाँ होता है? तो ये होता है चीन में, फिर उसके बाद ब्राज़ील में और उसके बाद होता है भारत में। तो तंबाकू का ज़्यादा उत्पादन चीन में, उसके बाद ब्राज़ील और उसके बाद भारत में। प्राकृतिक रबर की बात करते हैं तो ये आपके लिए ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है, इसको ज़रूर ध्यान दीजिएगा। अक्सर क्वेश्चन पूछा जाता है प्राकृतिक रबर में पहला स्थान किसका है, तो वो है थाईलैंड का, उसके बाद आता है इंडोनेशिया का, फिर आता है वियतनाम का। मसाले के उत्पादन में कौन सा देश पहले स्थान पे होगा, तो ये आपको बहुत आसानी से आइडिया लग जाता है कि मसाले का ज़्यादा उत्पादन कहाँ होता है, तो वो भारत में होता है। सेकंड पोजीशन पर टर्की है और उसके बाद फिर बांग्लादेश है। तो एक बार अगर आप चाहें तो जितने भी फसल उत्पादन वर्ल्ड के रेफरेंस में है उसको आप जो फर्स्ट पोजीशन पर है उसको एक बार फिर से देख लीजिए। पहले नंबर पर कौन है? चावल में चीन है, गेहूं में चीन है, अमेरिका किसमें है? मक्का में और ज्वार में है। भारत किसमें है? दलहन में है, जूट में है, केला में है। तो इस तरह से मसाले में भी है। फिर उसके बाद जौ का ज़्यादा उत्पादन कहाँ होता है? तो वो आपका रसिया में होता है। फिर मक्का का ज़्यादा उत्पादन अमेरिका में है, सोयाबीन अमेरिका में है, गन्ना का ज़्यादा उत्पादन ब्राज़ील में, कपास का चीन में, जूट का भारत में, केले का भारत में, नारियल का इंडोनेशिया, चाय का चीन में, कॉफ़ी का ब्राज़ील में, चुकंदर का रशिया में, तंबाकू का चीन में, प्राकृतिक रबर का थाईलैंड में और मसाले का भारत में होता है। अब इसी तरह से जितने भी फसल हैं, चूँकि हमने यहाँ पर उन्हीं फसलों को शामिल किया है जो आपके लिए ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। इसके बाद हम लोग बात करते हैं यहाँ पर फसल उत्पादन इंडिया के रेफरेंस में। तो भारत के रेफरेंस में अगर हम लोग चावल की बात करते हैं तो चावल का सबसे ज़्यादा उत्पादन कहाँ होता है? तो वो होता है पश्चिम बंगाल में, उसके बाद उत्तर प्रदेश और फिर होता है पंजाब में। फिर उसके बाद गेहूँ का ज़्यादा उत्पादन कहाँ होता है? तो उत्तर प्रदेश में होता है, फिर उसके बाद पंजाब में और उसके बाद मध्य प्रदेश में। फिर इसके बाद है मक्का का, तो मक्के का ज़्यादा उत्पादन कर्नाटक में, मध्य प्रदेश में और उसके बाद बिहार में। फिर इसके बाद मोटे अनाज में पहले स्थान पर कौन होगा? राजस्थान, उसके बाद कर्नाटक होगा और फिर मध्य प्रदेश होगा। खाद्यान्न का मतलब यहाँ होता है कौन-कौन सी प्रमुख खाद्यान्न फसलें हैं, जैसे गेहूँ है, चावल है, इन सभी को हम लोग खाद्यान्न फसलों के रूप में रखते हैं। तो एक यहाँ पर कलेक्टिव क्रॉप के रूप में इसको शामिल करते हैं और जो भी खाद्यान्न फसलें हैं उसमें उत्तर प्रदेश अव्वल है, उसके बाद मध्य प्रदेश और पंजाब का नाम आता है। तो खाद्यान्न फसलों में पहली पोजीशन किसकी है? उत्तर प्रदेश की है। मोटे अनाज में राजस्थान है, मक्का में कर्नाटक है, गेहूँ में उत्तर प्रदेश और चावल में पश्चिम बंगाल है। फिर इसके बाद दालों की बात करें तो दालों का ज़्यादा उत्पादन मध्य प्रदेश में होता है, फिर राजस्थान और उत्तर प्रदेश का नाम आता है। इसके बाद मूंगफली की बात करते हैं <coughs> तो मूंगफली का ज़्यादा उत्पादन गुजरात में होता है, फिर राजस्थान और तमिलनाडु में। सोयाबीन का ज़्यादा उत्पादन मध्य प्रदेश में है, फिर महाराष्ट्र और राजस्थान है। इसके बाद कपास का ज़्यादा उत्पादन महाराष्ट्र और गुजरात में होता है। तो महाराष्ट्र और गुजरात में आप जानते हैं कि ब्लैक सॉइल का यहाँ पर ज़्यादा फैलाव होता है, ज़्यादा विस्तार है, तो इसलिए कपास का ज़्यादा उत्पादन महाराष्ट्र में होता है, उसके बाद गुजरात में और तेलंगाना के क्षेत्र में होता है। फिर इसके बाद है सूरजमुखी। सूरजमुखी का ज़्यादा उत्पादन कहाँ होता है? तो सूरजमुखी का ज़्यादा उत्पादन कर्नाटक में होता है, उसके बाद ओडिशा का नाम आता है। और जूट की अगर बात करें, आपने विश्व स्तर पर देखा था जूट में भारत अव्वल है और उसमें भी पश्चिम बंगाल अव्वल है, फिर उसके बाद बिहार और असम का नाम आता है। तो इस तरह से आपने फसलों के उत्पादन में भारत और विश्व के संदर्भ में कौन-कौन सी महत्वपूर्ण फसलें हैं, उसमें कौन-कौन से उत्पादक राज्य हैं या फिर उत्पादक देश हैं, इसकी चर्चा हम लोगों ने किया है। अब इसके बाद हम लोग बात करेंगे मिनरल्स की, यानी कि खनिज संसाधनों की। तो खनिज संसाधनों में यहाँ पर आपको दो चीज़ों को देखना है। खनिज संसाधन में दो आंकड़े आपको पढ़ने होते हैं। एक होता है संचित भंडार का, यानी कि भंडार तो मौजूद है लेकिन वहां पर उसकी खुदाई नहीं हुई है। तो यहाँ पर दो आंकड़े आपको पढ़ना है, एक है संचित भंडार और दूसरा है उत्पादन। तो भंडार और उत्पादन में आपको दो आंकड़े दिए गए हैं। हमने जो इस साइड लिखा है वो भंडार के आंकड़े हैं और यहाँ जो लिखा है वो उत्पादन के हैं। तो अगर हम लोग बात करते हैं कैडमियम की, बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, मॉडरेटर के रूप में ये प्रयोगशालाओं में यूज़ किया जाता है। और यहाँ पर कैडमियम का ज़्यादा भंडार आपको कहाँ मिलता है? तो चीन और पेरू में मिलता है। उत्पादन की बात करते हैं तो चीन और कोरिया में मिलता है। फिर इसके बाद यहाँ पर सीमेंट की बात करते हैं तो सीमेंट का कोई भी संचित भंडार नहीं होता है। यहाँ सिर्फ और सिर्फ उत्पादन की बात करते हैं तो उत्पादन में पहले स्थान पर चीन है, दूसरे स्थान पर भारत है। अब आपसे मैं यहाँ पर एक रिपीट वाला सवाल पूछूँगा कि गेहूँ और चावल के उत्पादन में कौन पहले स्थान पे है? सेम वही आंकड़ा है उत्पादन में जो सीमेंट में है, यानी कि सीमेंट में, गेहूँ में, चावल में, इन तीनों में जो क्रम आएगा वो पहले पर चीन आएगा और दूसरे पर भारत आएगा। फिर इसके बाद कोयला, ये महत्वपूर्ण है, इसको आप ध्यान रखिएगा। कोयले का ज़्यादा भंडार कहाँ पर है? अमेरिका में, और उत्पादन कौन करता है? चाइना करता है। तो कोयला में संचित भंडार में पहले नंबर पर अमेरिका और उत्पादन में पहले नंबर पर चीन आता है। तांबे में यहाँ पर देखेंगे तो भंडार में जो है वो चिली का नाम आता है और उत्पादन में भी चिली का नाम आता है। तांबे के रेफरेंस में कुछ भी नहीं सोचना है। अगर चांदे में, तांबे में आपको उत्पादन की बात करें, भंडार की बात करें, तो दोनों ही कंडीशन में आपको आंसर जो लगाना है वो है चिली। इसके बाद देखेंगे तो हीरा है, हीरे में उस संचित भंडार में रूस का नाम पहले आता है और उत्पादन में भी रूस का ही नाम आता है, यानी कि तांबा होगा या तो हीरा होगा, दोनों में अगर पूछा जाएगा तो तांबा में आप चिली लगाएँगे और हीरे में रसिया लगाएँगे। कहां पर है ये? रूस में। सोने की बात करते हैं तो सोना में जो संचित भंडार है वो ज़्यादा ऑस्ट्रेलिया में है, दक्षिण अफ्रीका में अब नहीं है, आंकड़े बदल गए हैं। तो पहला स्थान पर कौन है? ऑस्ट्रेलिया है संचित भंडार में, और उत्पादन में बात करेंगे तो पहले स्थान पर चीन आता है। फिर इसके बाद लौह अयस्क की बात करें तो लौह अयस्क का ज़्यादा संचित भंडार ऑस्ट्रेलिया में है, लेकिन उत्पादन ज़्यादा कौन करता है? तो वो भी चीन करता है। अभ्रक सीट की बात करते हैं तो संचित भंडार भारत में ज़्यादा है, लेकिन उत्पादन ज़्यादा कौन करता है? ब्राज़ील करता है। कच्चे तेल यानी क्रूड ऑयल की बात करते हैं तो वेनेजुएला में इसका संचित भंडार ज़्यादा है, लेकिन उत्पादन ज़्यादा कौन करता है? अमेरिका करता है। फिर इसके बाद प्राकृतिक गैस की बात करते हैं तो रूस में प्राकृतिक गैस के भंडार ज़्यादा हैं, लेकिन उत्पादन अमेरिका करता है। इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा। चांदी में संचित भंडार पेरू में ज़्यादा है, लेकिन उत्पादन मैक्सिको में होता है। तो चांदी का ज़्यादा भंडार कहाँ पर है? तो वो है पेरू में, लेकिन उत्पादन ज़्यादा कहाँ होता है? मैक्सिको में। बॉक्साइट की बात करते हैं तो गिनी में ज़्यादा संचित भंडार है, लेकिन उत्पादन ज़्यादा ऑस्ट्रेलिया करता है। तो बॉक्साइट में गिनी में ज़्यादा संचित भंडार है, लेकिन उत्पादन ज़्यादा कौन करता है? तो वो ऑस्ट्रेलिया होता है। अब इन्हीं सारे आंकड़ों को अगर हम लोग भारत के रेफरेंस में देखते हैं स्टेट वाइज, तो बॉक्साइट का ज़्यादा उत्पादन ओडिशा में होता है और संचित भंडार भी कहाँ पर है, ओडिशा में है। कोयला आपके लिए महत्वपूर्ण होता है, इसको आप ज़रूर इसको स्टार लगा के आप इसको समझिएगा। कोयला में आपको सवाल पूछा जाता है तो कोयला में ज़्यादा संचित भंडार कहाँ पर है, झारखंड में है, लेकिन उत्पादन ज़्यादा कौन करता है, ओडिशा करता है। फिर इसके बाद हीरे में बात करते हैं तो संचित भंडार में मध्य प्रदेश और आंध्र प्रदेश का नाम आता है और उत्पादन में मध्य प्रदेश के पन्ना जिले का नाम आता है। सोने में बात करें स्वर्ण में, तो यहाँ पर पहले स्थान पर उत्पादन में कर्नाटक और भंडार में दोनों ही कंडीशन में सोने के रेफरेंस में कर्नाटक का नाम आता है। तो कर्नाटक को आप ध्यान रखिएगा स्वर्ण उत्पादन यानी कि गोल्ड के लिए, चाहे आप सोने की बात, सोने में चाहे आप उत्पादन की बात करें या फिर आप बात करें संचित भंडार की, तो दोनों ही कंडीशन में आपको सोने में कर्नाटक को लगाना है। लौह अयस्क ये भी महत्वपूर्ण है, स्वर्ण भी आपके लिए <coughs> महत्वपूर्ण है और कोयला। तो लौह अयस्क में संचित भंडार ज़्यादा कर्नाटक और ओडिशा में है, लेकिन लौह अयस्क का ज़्यादा उत्पादन कौन करता है, तो वो ओडिशा करता है। चांदी में अगर आप देखेंगे तो दोनों कंडीशन में राजस्थान का नाम आता है। विश्व में आपको उत्पादन में मैक्सिको का नाम आता है और संचित भंडार में पेरू का नाम आता है, लेकिन भारत के रेफरेंस में अगर चांदी की बात करते हैं तो दोनों कंडीशन में राजस्थान का नाम आएगा। कच्चे तेल में अगर बात करें संचित भंडार की तो असम आएगा और उत्पादन की बात करते हैं तो राजस्थान का नाम आएगा। इसको हम लोग कहते हैं तटीय क्षेत्रों के रूप में। प्राकृतिक गैसों की अगर बात करते हैं तो प्राकृतिक गैसों का ज़्यादा भंडार असम में है और उत्पादन भी ज़्यादा कहाँ पर होता है, असम में होता है। तांबे की बात करें तो तांबा में राजस्थान में ज़्यादा संचित भंडार भी है और वहाँ से ज़्यादा उत्पादन भी होता है, तो ये आपके लिए महत्वपूर्ण है। यहाँ पे राजस्थान का झुंझुनू आपके लिए महत्वपूर्ण साबित होगा। फिर इसके बाद हम लोग बात करते हैं भारत की जनगणना 2011 के प्रमुख आंकड़ों की। तो जनगणना 2011 के प्रमुख आंकड़ों की अगर हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा अगर बात करें दशकीय वृद्धि, दशकीय वृद्धि का मतलब है कि 2001 और 2011 के बीच में जनसंख्या में कितना चेंज हुआ है परसेंटेज के हिसाब से, तो वो होता है 17.7 परसेंट होता है। आंसर इसमें आपका 17.7 लगाएंगे अगर 10 की वृद्धि आपसे पूछा जाए तो। जनसंख्या घनत्व का मतलब होता है किसी वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में जितने लोग निवास करते हैं उसी को हम लोग कहते हैं वहां का जनघनत्व। और भारत का जो जनघनत्व है वो है तीन व्यक्ति प्रति किलोमीटर। इसके बाद लिंगानुपात की बात करते हैं, सेक्स रेशियो की, तो यहाँ पर 1000 महिलाओं में उपलब्ध है कितने पुरुष हैं यहाँ पर ये देखा जाता है तो 943 होते हैं, 943 है भारत का लिंगानुपात। लेकिन शिशु लिंगानुपात की अगर बात की जाती है तो शिशु लिंगानुपात का मतलब होता है शून्य से लेकर यानी कि जन्म से लेकर छह वर्ष तक के बच्चों का जो सेक्स रेशियो होता है वो होता है 919। साक्षरता दर की बात करें यानी लिटरेसी रेट की बात करें तो वो 73 परसेंट है। और स्त्री पुरुष जनसंख्या में अनुपात कितना होता है तो 48.53 एच टू 51.47 परसेंट होता है। तो यहाँ पर इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा, स्त्री और पुरुष की जनसंख्या में कितना अनुपात होता है। फिर इसके बाद अगर हम लोग आंकड़ों की बात करते हैं तो सर्वाधिक जनसंख्या कहाँ पर पाई जाती है, तो सर्वाधिक जनसंख्या जो है वो उत्तर प्रदेश में है। और सर्वाधिक जनसंख्या वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है तो वो है दिल्ली। फिर इसके बाद न्यूनतम जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है तो सिक्किम है। सिक्किम में न्यूनतम जनसंख्या पाई जाती है, जबकि लक्षद्वीप केंद्र शासित प्रदेश है जहां पर न्यूनतम जनसंख्या पाई जाती है। यहाँ पर आपको एक स्टेप आंकड़ों को ही ज़्यादा ध्यान में रखना है, एक क्रम में आप स्टेप को इसको याद रखेंगे तो आपके लिए ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा और यहाँ से आपको सवाल मिल जाएगा। सर्वाधिक जनसंख्या वाला अगर हम लोग स्टेट की बात करते हैं तो वो होता है उत्तर प्रदेश। सर्वाधिक जनसंख्या वाला अगर केंद्र शासित प्रदेश की बात करते हैं तो वो होता है दिल्ली। न्यूनतम जनसंख्या की बात करें अगर राज्यों में तो वो होता है सिक्किम और केंद्र शासित प्रदेशों में बात करते हैं तो वो होता है लक्षद्वीप। अब है सर्वाधिक दशकीय <coughs> वृद्धि, तो सर्वाधिक दशकीय वृद्धि में अगर राज्य पूछा जाएगा तो मेघालय, और अगर केंद्र शासित प्रदेश में पूछा जाएगा तो दादरा नगर हवेली आएगा। फिर न्यूनतम दशकीय वृद्धि में अगर राज्य पूछा जाएगा तो नागालैंड आएगा और केंद्र शासित प्रदेशों की बात करेंगे तो लक्षद्वीप होगा। फिर इसके बाद सर्वाधिक जनघनत्व की बात करते हैं। जनसंख्या घनत्व में सबसे ज़्यादा अगर स्टेट का पूछा जाएगा तो वो होगा आपका बिहार में, और केंद्र शासित प्रदेशों में पूछा जाएगा तो वो होगा दिल्ली में। फिर इसके बाद न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा है तो अरुणाचल प्रदेश है। न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन है तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह है। फिर इसके बाद सर्वाधिक लिंगानुपात वाला राज्य कौन सा होगा तो केरल, और सर्वाधिक लिंगानुपात वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा होगा तो पुडुचेरी। न्यूनतम लिंगानुपात वाला राज्य कौन सा होगा हरियाणा, और न्यूनतम लिंगानुपात वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा होगा तो दमन और दीव। फिर इसके बाद सर्वाधिक साक्षरता दर में केरल आता है राज्यों में, और केंद्र शासित प्रदेशों में आता है लक्षद्वीप। फिर न्यूनतम साक्षरता में स्टेट में बिहार आएगा और केंद्र शासित प्रदेश में दादरा नगर हवेली।
अब यहाँ पर पुरुष और महिला साक्षरता को भी अलग से पूछा जाता है, तो सर्वाधिक पुरुष साक्षरता की बात करेंगे तो केरल में, न्यूनतम पुरुष साक्षरता की बात करेंगे तो बिहार में, सर्वाधिक पुरुष साक्षर महिला साक्षरता की बात करेंगे तो केरल में और न्यूनतम महिला साक्षरता की बात करेंगे तो बिहार में। जो लोग बीपीएससी को देने जा रहे हैं उनके लिए भी महत्वपूर्ण है ये, खास करके लिटरेसी रेट वाला, यहाँ से क्वेश्चन आपकी परीक्षाओं में पूछा जा सकता है। अब इसके बाद हम लोग बात करते हैं कुछ प्रमुख इंडेक्स की जो आपके परीक्षा खास करके आपके जो एनटीपीसी का एग्जाम है उसके लिए महत्वपूर्ण होगा। तो यहाँ पर पहला नंबर है मानव विकास सूचकांक 2019। तो मानव विकास सूचकांक 2019 जो है वो जीवन प्रत्याशा सूचकांक, शिक्षा सूचकांक और आय सूचकांक के आधार पर बनाया गया, जिसमें मानव सूचकांक यानी कि एचडीआई में कुल देश कितने शामिल थे तो एक सौ नवासी, वन एटी नाइन था। फर्स्ट पोजीशन पर यहाँ पर नॉर्वे, सेकंड पर स्विट्जरलैंड है। और भारत का अगर स्थान आपसे पूछा जाए 2000 एचडीआई उन्नीस, दो हज़ार उन्नीस में तो आंसर आप लगाएंगे वन ट्वेंटी नाइन्थ। और अगर आपसे एचडीआई 2020 को पूछा जाए तो एचडीआई 2020 में जो भारत का स्थान होता है वो 131 होता है, इसको आप ध्यान रखिएगा। फिर इसके बाद यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक है, तो अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2020 में जो आया था वो इसका आठवां संस्करण था और इसमें कुल तिरपन अर्थव्यवस्थाओं को शामिल किया गया, जिसमें पहले नंबर पर अमेरिका है और दूसरे पर यूके है। यहाँ पर ज़्यादा महत्वपूर्ण है आपका ये वाला, भारत 2019 में 36वें नंबर पे था और 2020 के आंकड़े पर अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2020 में 40वें और 2019 में 36वें, यानी कि चार अंक का यहाँ पर डिफरेंस है। फिर इसके बाद पाकिस्तान का अगर अंक, अ, रैंकिंग पूछी जाएगी तो पाकिस्तान की रैंकिंग यहाँ पर 51 है। फिर है भ्रष्टाचार बोध सूचकांक 2019, तो भ्रष्टाचार बोध सूचकांक 2019 जो है उसको जारी करने का काम कौन करता है? तो ये होता है कि एक एनजीओ है और उसका नाम है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल, जो कि जर्मनी के बर्लिन में है। 1995 से ये आंकड़े जारी करता है। जो 2019 का आंकड़ा आया था ये था 25वां आंकड़ा इसका। इसमें कुल 180 देशों को शामिल किया गया, जिसमें से सबसे ज़्यादा ईमानदार अगर कोई देश रहा है तो वो रहा है डेनमार्क। और भारत का स्थान जो आता है वो अस्सीवां है, लेकिन भारत के साथ मोरक्को, घाना और बेनिन भी महत्वपूर्ण है। इसमें इसका स्कोर जो था वो 41 था, लेकिन रैंकिंग इसकी कितनी थी, 80 थी। इसके बाद पिछले वर्ष में अगर पूछा जाए भ्रष्टाचार के सूचकांक में भारत का कौन सा स्थान था तो सेवेंटी एट्थ पोजीशन पर भारत था। फिर इसके बाद है वैश्विक नवाचार सूचकांक 2019। तो वैश्विक नवाचार सूचकांक 2019 में कुल एक सौ उनतीस देशों को शामिल किया गया।
2007 से प्रारंभ हुआ था ये और इसमें बाईसवां संस्करण इसका लाया गया था 2007 से, जो 2019 का आंकड़ा आया है। इसमें वैश्विक नवाचार सूचकांक 2019 में पहले स्थान पर स्विट्जरलैंड है और भारत जो है वो बावनवें स्थान पे है और 2018 में ये सत्तावनवें स्थान पर था। अब बात करते हैं वैश्विक आतंकवाद सूचकांक 2019 की। तो वैश्विक आतंकवाद सूचकांक 2019 जो है उसको जारी करने का काम कौन करता है? तो Institute for Economics and Peace. इसमें जो इस बार इसका 2019 में आंकड़ा आया, ये इसका सातवां आंकड़ा था। सिडनी ऑस्ट्रेलिया में इसका मुख्यालय है, जिसके अंतर्गत शून्य से लेकर 10 तक के आंकड़े दिए गए, जहां पर शून्य का मतलब होता है कि आतंकवाद का प्रभाव बिल्कुल नहीं, और अगर 10 होता है तो वहां पर होता है कि आतंकवाद का प्रभाव सबसे ज्यादा होता है। कहने का मतलब है कि यहाँ पर सबसे ज़्यादा प्रभावित आतंकवाद से कौन देश था, तो वो अफगानिस्तान है, उसके बाद इराक है, और इस इंडेक्स में भारत का नाम सातवें पोजीशन पर आता है। वैश्विक लैंगिक अंतराल सूचकांक 2019 की बात करें तो ये 2006 से वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा इसको लाया जाता है, जिसमें एक सौ तिरपन देशों को शामिल किया गया। पहले नंबर पर आइसलैंड है, दूसरे पर नॉर्वे है और भारत का स्थान यहाँ पर एक सौ बारहवां है। फिर इसके बाद जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2020 है, तो इसको जो जारी किया था वो जर्मन वॉच व क्लाइमेट एक्शन नेटवर्क ने जारी किया था। पहली बार इसको 2005 में जारी किया गया। इसमें जो शीर्ष पर है वो है स्वीडन और डेनमार्क, और जो एक, दो और तीन पोजीशन है इसमें किसी देश को नहीं रखा गया, क्योंकि इसको प्राप्त करने के लिए जिन कंडीशंस को रखा गया था वो कोई देश इसको फॉलो नहीं कर पाया। शीर्ष कार्बन उत्सर्जक देशों की अगर बात करते हैं तो चीन और अमेरिका आते हैं, और इस सूचकांक में चीन का तीसवां और अमेरिका का इकसठवां स्थान है। भारत का स्थान इसमें नौवां रहा है, बीते वर्ष इसमें ग्यारहवें स्थान पे था, तो दो अंकों की सुधार यहाँ पर भारत के संदर्भ में होती है। फिर इसके बाद यहाँ पर लास्ट हमारा है आज का फॉर्च्यून ग्लोबल 500 सूची 2020। इसमें अगर देखेंगे तो पहली पोजीशन पर जो है वो है अमेरिका की कंपनी, रिटेल कंपनी वॉलमार्ट, और सेकंड पर है चीनी कंपनी साइनोपेक, और तीसरे नंबर पर है चीनी कंपनी स्टेट ग्रिड। फिर इसके बाद यहाँ पर अगर हम लोग भारतीय कंपनियों की बात करते हैं तो यहाँ पर शीर्ष भारतीय कंपनियों में पहले नंबर पर है नाइन्टी सिक्स्थ पोजीशन पर रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड, और फिर उसके बाद है एक सौ इक्यावनवें स्थान पर इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन, एक सौ नब्बेवें पर है ऑयल एंड नेचुरल गैस, तीन सौ तीसवें पर है टाटा मोटर्स, 221वें पर है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, 309वें पोजीशन पर भारत पेट्रोलियम और चार सौ बासठवें पर है राजेश एक्सपोर्ट्स। तो आपके, आपने इस पूरे वीडियो में बहुत ही महत्वपूर्ण, जो कि आपको बिल्कुल एकदम क्रीम की तरह है, वो आपकी परीक्षाओं के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी साबित होगा। इसको आप एक बार दो बार ज़रूर सुनिएगा, सारे आंकड़े आपके माइंड में क्लिक करेंगे जब आपकी परीक्षाओं में सवाल यहाँ से पूछे जाएंगे। हमारी इस CURRENT AFFAIRS की सीरीज़ आपको परीक्षा तक मिलती रहेगी और आगे हम लोग अपने वीडियो में फिर से मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।